नमस्ते जब मैं पहली बार गोवा गया था तो देखा कि लोग रात में समुद्र के किनारे कागस के लाल टेन जला के छोड रहे थे जो बहुत उपर तक जाते थे वो बहुत सुन्दर नजारा था सुन्दर? बहुत अच्छा? हाँ, मुझे बहुत पसंद आया लेकिन मैं उसका अनुभव करना चाहता हूँ हम यही कर सकते हैं कैसे? आओ देखते हैं हमें तीन चीजे लगेंगी सबसे पहले एक टी बैग फिर एक माचिस का डिब्बा और एक प्लेट चलिए अब प्रयोग की शुरुवात करते हैं पैकेट को खोल के टी बैग निकाल लीजिए टी बैग को बड़ी सावधानी से निकालिए यह प्रयोग के लिए बहुत ज़रूरी है आपको बड़े ध्यान से इस रस्सी को निकालना है पेपर फटना नहीं चाहिए बहुत अच्छे इसे खोल के बाहर गिरा दीजिए पेपर के साथ सावधान ध्यान रहे कहीं चाहिए निकालते वक्त पेपर फटना जाए बहुत अच्छे अब आपको इसे जलाना है घर के अंदर नहीं मैं आपको बता दू कि आपको इसे घर के अंदर नहीं घर के बाहर जलाना चाहिए मज़ा आ गया लेकिन इसके पीछे क्या वैज्यानिक कारण है मैं बताता हूँ आपको जब आग से पेपर जलने लगता है तो लौक के आसपास की हवा के अनू का विस्तार होने लगता है वो उपर की ओर उठने लगती है और अपने साथ पेपर को भी उड़ा लेती है आपने होट एर बलून देखे होंगे या फिर आपके गोवावाले लाल्टेन दोनों ऐसे ही काम करते हैं इनके अंदर के हवा के अनू हमें दिखाई नहीं देते हाँ जैसे वो गरम होते हैं अनू का विस्तार होता है जिससे वो हलके होते जाते हैं और उपर उठते जाते हैं मैं समझ गया यह बहुत मुझेदार है बहुत अच्छे